Hello everyone, this side jatinrajpal. CBSE class 12th की बोर्ड की डेट शीट आ चुकी है और पहला एग्जाम होने जा रहा है 24 फरवरी को इंग्लिश का, जो कि मेन कोर्स सब्जेक्ट है आपका। 24 के बाद नेक्स्ट एग्जाम आपका है मैथमेटिक्स का। भगवान आपसे बहुत खुश थे तो उन्होंने कहा भैया सीबीएसई वाले भी बहुत खुश थे, कह रहे रोज का एक चैप्टर पढ़ो मैथ्स का। 16-17 दिन के आसपास छुट्टियां दे दी आपको, बहुत सारी छुट्टियां दे दी मैथ्स के अंदर आपको। 11 मार्च को आपका नेक्स्ट मार्च का मैथ्स का पेपर है, देन 17 को इकोनॉमिक्स का पेपर है, देन 23 को आपका आईपी का पेपर है, 25 तारीख को बिजनेस स्टडीज और 31 मार्च को जिस दिन अकाउंटेंसी को क्लोज किया जाता है उस दिन अकाउंट्स का पेपर देके भी आपकी ट्वेल्थ क्लोज, क्लोज हो जाएगी बिल्कुल अच्छे से। सो ये डेट शीट कॉमर्स की आ चुकी है, साइंस की भी आ चुकी है, टेंथ की भी आ चुकी है, बट हमारा अगर हम कॉमर्स की बात करें तो that is the main date sheet. अब क्या स्ट्रैटेजी फॉलो करनी चाहिए कि अब हमें पता है कि यहां से 24 फरवरी से हमारे बोर्ड एग्जाम हो रहे हैं, तो एक चीज तो हमें समझनी पड़ेगी, एक सब्जेक्ट ऐसा है जो पूरे साल नहीं पढ़ा। वैसे तो कई लोगों ने कोई सब्जेक्ट भी नहीं पढ़ा होता, बट इंग्लिश पहला पेपर है 24 तारीख को। तो सबसे पहली खुशखबरी आपको ये देंगे, जो बच्चे Economics Classes के ऑफलाइन में पढ़ते हैं, 24 जनवरी से उनकी इंग्लिश की ऑफलाइन क्लासेस हमारे सेंटर पे फ्री ऑफ कॉस्ट चलेगी। तो जो भी बच्चे इकोनॉमिक्स और बीएसटी में एनरोल्ड हैं, एक महीने के लिए हम पूरी फ्री इंग्लिश आपको पढ़ाएंगे। आपको निश्चिंत रहने की जरूरत है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सो, एक चीज तो आपका यहाँ खत्म। बच्चे कुछ कहेंगे सर आप जनवरी में ही शुरू कर दो, सर जनवरी में फिर अगेन सेकंड प्री बोर्ड चल रहा होगा, आप ज्यादा ऑक्यूपाइड होंगे। सो इट्स बेटर कि जब क्लासेस तब रखी जाए जब आप आ भी सके। सो पहली अनाउंसमेंट। सेकंड आता है मैथ्स। मैथ्स में भगवान ने आपको बहुत सपोर्ट करा, रोज का एक चैप्टर भी पढ़ोगे आराम से आपका मैथ्स हो जाएगा। देन आता है इकोनॉमिक्स। तो उसके लिए मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप जो इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हो उसमें आज क्या करो, आज ही अपना सिलेबस प्रिंट आउट कर लो इकोनॉमिक्स का पूरा, और उसमें लिख दो स्ट्रेंथ वीकनेस वाला एरिया कि सर मुझे नेशनल इनकम के अंदर ये तो पता है फाइनल गुड क्या है, इंटरमीडिएट गुड है क्या है, मेरे को इनकम एक्सपेंडिचर वैल्यू एडेड के मेथड भी आते हैं, बट मुझे जीडीपी के लिमिटेशंस नहीं आते sir, what to include in not include in national income वो नहीं आता सर, डिटर्मिनेशन के न्यूमेरिकल नहीं होते, एक्सेस डिमांड डेफिशिएंट डिमांड की मॉनेटरी पॉलिसी नहीं होती। जो जो आपका वीक एरिया है, गवर्नमेंट बजट के न्यूमेरिकल्स कई बार गलत हो जाते हैं या आइडेंटिफाई नहीं होते, बीओपी एफईआर के डायग्राम्स नहीं बनते, ये सारी वीकनेस एक पेपर पे लिख लो। ऐसे ही इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के अंदर सर डेटा याद करना है या नहीं करना, जो भी टेबल वाला डेटा है कोई याद करने की जरूरत नहीं है, वो आपको बोर्ड में दिया हुआ आएगा, सिर्फ आपको एलैबोरेट करना।
तो आप ये चेक करो कि मुझे क्या क्या चीजें याद करनी है। चैप्टर नंबर टू से सबसे ज्यादा लैंड रिफॉर्म्स के क्वेश्चन आते हैं, सब्सिडीज के ऊपर क्वेश्चन आते हैं, क्या वो लर्न है या नहीं है, स्ट्रेंथ एंड वीकनेस एनालिटिक्स बना लो। तो आपको दो चीज क्लियर हो जाएंगी, या तो आपको दस परसेंट कोर्स आता होगा और नब्बे परसेंट कोर्स नहीं आता होगा, या आपको नब्बे परसेंट कोर्स आता होगा, दस परसेंट कोर्स आपको करना होगा। आपको एक एनालिटिक्स मिल जाएगा सिक्सटी फोर्टी फिफ्टी फिफ्टी। वो डेटा आने के बाद जब आपको पता चल जाए कि मेरी सिचुएशन ऐसी है इकोनॉमिक्स में, बिजनेस स्टडीज में, मेरे हर सब्जेक्ट में अप्लाई कर सकते हो ये, देन उसके हिसाब से आप अपनी पढ़ने की स्ट्रैटेजी बनाओ। और एक चीज याद रखना, अगर आप अच्छा स्कोर करना चाहते हो तो जैसे हम इकोनॉमिक्स में आपको पांच पांच सैंपल पेपर्स अभी तक करा चुके हैं और दो दो बार आपका स्कूल में माउंट आबू स्कूल के अंदर टेस्ट कंडक्ट कर चुके हैं, तो कम से कम हमने अपने हर बच्चों को सात सात सैंपल पेपर्स करा दिए। ऐसे आपको हर सब्जेक्ट के बीस बीस सैंपल पेपर एटलीस्ट प्रैक्टिस करने। Economics classes के भी एक लास्ट मोमेंट रिवीजन बुकलेट आ रही है, उसमें भी खूब सारे सैंपल पेपर्स होंगे। बिना सैंपल पेपर करे आप नोटिस कर लेना, हमारे यहाँ पर लास्ट ईयर भी बीस बच्चों के हंड्रेड ऑन हंड्रेड थे, चार सौ से ज्यादा बच्चों के नाइंटी प्लस थे। हमारे पास पूरी लिस्ट है इसकी, हमारी वेबसाइट्स में आप जाके चेक कर सकते हैं, एक एक बच्चे के रिजल्ट्स दिखा सकते हैं हम आपको। हमने एक ही मैजिकल फॉर्मूला फॉलो किया, that is of excess of practice papers. हम इतने प्रैक्टिस कराते हैं बच्चों को, तो आप लोगों को एक चीज दिमाग में जरूर रखनी है, प्रैक्टिस पेपर बहुत ज्यादा आपको प्रैक्टिस करने। और इनफैक्ट हम आपको कोशिश करेंगे कि हम अपने पोर्टल पे आपको अदर सब्जेक्ट के भी प्रैक्टिस पेपर्स दे दें, सो that आप और भी प्रैक्टिस सब्जेक्ट्स के करना चाहें तो वहां से प्रैक्टिस करें। But strategy should be very clear कि एक प्रिंट आउट निकालो सिलेबस के, स्ट्रेंथ एंड वीकनेस एनालिटिक्स करो और अब अगले दिन से कल से बिल्कुल स्टार्ट हो जाओ पढ़ने के लिए, पूरे एफर्ट डालो और दिमाग को समझाओ। जैसे कई बार चंचल मन आपको बोलेगा क्या यार कल से कर लूंगा, परसों से कर लूंगा, या एक काम करता हूँ न्यू ईयर से बहुत पढ़ूंगा, मतलब डेट शीट मिल गई, हाँ पढ़ना तो बहुत है बट अब कब से पढ़ूंगा, या न्यू ईयर एक को है दो से पक्का पढ़ूंगा। ये चंचल मन तो बेटा भटकाएगा आपको, इसका तो काम है, ये तो आपको बार बार बताता रहेगा, ये तो ज्योतिषी की तरह है। <laughs> दो तारीख दिन एक बजे से पढ़ेंगे, <laughs> इनका तो मॉडल ऐसे ही चलेगा भाई। तो आपको क्या करना है, इसको कहना है चल यार दस मिनट की तो बात है, एक चैप्टर और कर लेते हैं। तो एक चीज याद रखना, दस दस मिनट कर करके बूंद बूंद से सागर बनता है, ऐसे ही आपको मन टिकाना पड़ेगा। जो लोग स्पिरिचुअलिटी में होते हैं वो मेडिटेशन करने के लिए जब बैठते हैं तो उनका भी ध्यान डाइवर्ट होता है, सो उनको भी बहुत बार अपने आप को क्या करना पड़ता है, मोटिवेट बकअप करना पड़ता है कि हाँ भाई मैं कर लूंगा कर लूंगा। ऐसे ही आपको थोड़ा थोड़ा टाइम स्पेंड करना पड़ेगा, ठीक है। सो मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छी डेट शीट बनाई है, सबके पास बहुत अच्छा टाइम रहेगा। सो आज से अपना स्ट्रेटेजी बनाओ, स्ट्रेंथ एंड वीकनेस एनालिटिक्स करो, मेरे वर्ड्स भूलना मत, सैंपल पेपर्स बहुत प्रैक्टिस करने हैं, इकोनॉमिक्स बीएसटी के पोर्टल पे हम आपको दे ही देंगे, बाकी कोशिश करेंगे अदर सब्जेक्ट्स के भी और दे दें। इंग्लिश के सेशंस आपके लिए फ्री रहेंगे चौबीस जनवरी से। So all the very best, God bless you all.